ओम शांति। आज की मुरली सारांश कविता 8/8/2024। हम सबके प्राण प्यारे बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, बाप, टीचर और सतगुरु तीन अक्षर याद करना है। बाप, टीचर और सतगुरु तीन अक्षर याद करना है तो अनेक विशेषताएं अपने आप ही आ जानी हैं, अनेक विशेषताएं अपने आप ही आ जानी हैं। बाप, टीचर और सदगुरु तीन अक्षर याद करना है तो अनेक विशेषताएं अपने आप ही आ जानी है। जो बच्चे अपना हर कदम सर्विस में बढ़ाते रहते हैं, जो बच्चे अपना हर कदम सर्विस में बढ़ाते रहते हैं, वो अपने हर कदम में पद्मों की कमाई करते हैं, पद्मों की कमाई करते हैं। सेवा में कदम नहीं उठाते फिर पद्म कैसे पा सकते? सेवा कदम में पद्म देती, इससे पद्मा पद्म पति बनते, पद्मा पद्म पति बनते। ये सबकी एक ही हट्टी है, ये सबकी एक ही हट्टी है। बाबा गुहे राज समझाते हैं, इस राज को जानने वाले ही कल्याणकारी बन जाते हैं, इस राज को जानने वाले कल्याणकारी बन जाते हैं। गृहस्थ व्यवहार में रहते बहुत युक्ति से चलना है, गृहस्थ व्यवहार में रहते बहुत युक्ति से चलना है, कोई को नाराज नहीं करना है, पवित्र जरूर बनना है, पवित्र जरूर बनना है। बेहद के वैराग्य वृत्ति द्वारा सर्व लगावों से मुक्त रहना है, सर्व लगाव मुक्त रहने वाले सच्चे राज ऋषि बनना है, सर्व लगाव से मुक्त रहने वाले सच्चे राज ऋषि बनना है। एक तरफ राज्य की स्मृति और दूसरी ओर वैराग्य रखना है। एक बाप दूसरा न कोई, ये पाठ पक्का करना है। एक बाप दूसरा न कोई, ये पाठ पक्का करना है। क्रोध अग्नि के समान है, क्रोध अग्नि के समान है, जो खुद को भी जलाता है और साथ में दूसरों को भी सदा जलाते रहता है, दूसरे को भी सदा जलाते रहता है, जलाते जाता है, जलाते जाता है। तो क्रोध अग्नि के समान है, जो खुद को भी जलाता है और साथ में दूसरों को भी सदा जलाते जाता है, जलाते जाता है, जलाते जाता है। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।